ट्राइंगल्स पे आने वाला है कि इंपॉर्टें एमसी क्यों है इस ट्राइंगल ABC में DE is parallel to BC, DE BC के parallel है, AD is equal to 3 cm, BD is equal to 4 cm, A is equal to 6 cm, then what is EC? अब BPT के according, अगर DE line BC के parallel है, तो ये जो line है, ये ट्राइंगल के side को equal ratio में divide करती है, यानि AD upon BC equals to AE upon EC, तो यहाँ पर मैंने लिख लिए है, अब सिर्फ सब की value रग दो, AD की value 3 है, DB की value 4 है, AE की value 6 है, और इसी हमें नहीं मालूम, बस कर दीजिए, cross multiply, तो कितना हो जाएगा, 3X is यानि की 8, तो आपका answer है 8, जो कि आप